राम राम। विजयदशमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। आप विजयदशमी का उत्सव देखकर घर आ चुके होंगे, शायद जलेबियां खा रहे होंगे। मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहा हूं जो कि आपके जीवन में आ रही बाधाओं को दूर करने की शक्ति रखता है। वह उपाय क्या है? देखिए, लाल किताब में कुछ एक सामान्य उपाय बताए गए हैं, खास तौर पर जब किसी व्यक्ति को विद्या में रुकावट आ रही हो, यानी कि आपका बच्चा अगर स्कूल में है, कॉलेज में है, या फिर आप खुद विद्या किसी चीज़ की हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, आपके जीवन में उस विद्या को हासिल करने में बाधा उत्पन्न हो रही है, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, तीन केले जो कि आपस में ऊपर से जुड़े हों डंडी के साथ, जैसे बारह जुड़े होते हैं ना, इस तरह से तीन जुड़े हों, लेकिन वह केले बहुत अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए, देखने में साफ़ सुथरे होने चाहिए। आप भगवान के मंदिर में जाकर भगवान को अर्पण करना शुरू कर दें, खास तौर पर गणपति देव को ये अर्पण करें और आप देखेंगे कि आपके बच्चे की या फिर आपकी विद्या की रुकावटें दूर होनी शुरू हो जाएंगी। इसके अलावा केले से एक और बेहतरीन उपाय किया जाता है। दशहरे के इस उत्सव में देखने में आता है, हर एक शहर में कहीं ना कहीं गजराज यानी कि हाथी घूमते हुए दिखाई दे जाते हैं। तो आपको मालूम है कि यह जो हाथी है ना, ज़्यादातर केले खाना बहुत पसंद करते हैं। तो आप कुछ एक केले लेकर इन गजराज को अर्पित कर सकते हैं। आम तौर पर अगर हम कहें तो हाथी ऐसा जीव नहीं है जो आपके शहर में, आपके मोहल्ले में आपको घूमता हुआ मिले। खास तौर पर दशहरे के उत्सव में देखने में आता है कि बड़े-बड़े शहरों में महावत हाथी को लेकर घूमते हैं। तो आपके लिए बहुत बेहतरीन मौका है, जितने भी दिन हाथी आपके शहर में है, आप सुबह वह टिकाना ढूंढे जहां पर महावत हाथी को लेकर रुकते हैं। आप कुछ एक केले वहां ले जाएं और उस हाथी को निरंतर हर रोज़ खिलाना शुरू कर दें और संभव हो सके तो हाथी की सवारी भी करें। इससे क्या होता है, आप केले जब हाथी को खिलाते हैं ना, तो केले हैं केतु के, हाथी है राहु, हम कहीं ना कहीं राहु और केतु का मिलन करवा देते हैं। मतलब कि आपको शुक्र के फल, नया ग्रह जो उत्पन्न होता है वो है शुक्र। शुक्र लग्जरी से जोड़कर देखा जाता है। शुक्र अच्छा ग्रस्त जीवन, सुखी जीवन, चाहे धन कम भी हो, व्यक्ति प्रसन्न रहता है, है ना, अच्छी लक्ष्मी उसके घर में होती है, तो ऐसी चीज़ें उत्पन्न होती हैं। या फिर राहु ग्रह की खराबियां आपके जीवन में प्रकट हो रही हो और आप केले हाथी को खिलाएं तो केतु के केले से हाथी यानी कि राहु का क्रोध शांत होता है और उसके दुष्प्रभाव कम होने की संभावना बढ़ जाती है। तो ये आप कर सकते हैं, शुक्र अच्छा करना है या फिर राहु के दुष्प्रभावों को दूर करना है। ऐसा आप जितने भी दिन आपके शहर में हाथी है कर सकते हैं। यह दो उपाय करने से आपको विभिन्न विभिन्न प्रकार के लाभ मिलते हैं। अब देखिए, केला फल राहु की रुकावट को दूर करने की पूरी शक्ति रखता है। तो यहाँ पर विद्या का उपाय करने के लिए बृहस्पतिवार से शुरू करके 43 डे आपने मंदिर में तीन केले चढ़ाने हैं। अब आपके जीवन में मान लो रुकावटें बहुत आ रही हैं, आपने माता सरस्वती जी का मंदिर देखना है। अगर नहीं मिलती है माता सरस्वती जी की मूर्ति आपको आपके शहर में, तो गरीब व्यक्ति देख लें आप, ठीक है। गरीब व्यक्ति को साफ सुथरे तीन केले आप भेंट करना शुरू कर दें। आप इसको शुरू करें बृहस्पतिवार से, निरंतर 43 डे देते रहें। व्यक्ति चाहे गरीब एक ना हो, बदल बदल के मिल जाए। अगर आपके जीवन में रुकावट बाधा आ रही है, चाहे वो विद्या की है, चाहे वो रुकावट आपकी जॉब को लेकर है, बिजनेस को लेकर है, या फिर रिलेशनशिप में दिक्कत चल रही है, रुकावट का नाम ही राहु है, वह भी इस उपाय से राहु के दुष्प्रभाव दूर हटने से हटनी शुरू हो जाती है। तो ये उपाय आप करके देख। इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ आपको माता रानी की कृपा से होगा। जय माता दी।